अब आपके ड्राइविंग बिहेवियर के आधार पर मोटर इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद सकते हैं। सुनने में अटपटा लगेगा, लेकिन हाँ, ये होने वाला है। भारत बीमा नियामक और प्राधिकरण यानी I R D A I ने जनरल इंश्योरेंस कंपनियों को पे एज you drive और पे how you drive जैसे टेलीमैटिक्स आधारित मोटर इंश्योरेंस कवर लॉन्च करने की अनुमति दी है। बीमाधारक अपने वाहन कितना और कैसे चलाते हैं, इस आधार पर भी प्रीमियम का भुगतान कर सकेंगे। इसके अलावा अगर आपके पास एक से ज्यादा गाड़ियां हैं तो आप उनका उसी फ्लोटर मोटर इंश्योरेंस ले सकेंगे जैसे अभी हेल्थ इंश्योरेंस में लेते हैं। फ्लोटर पॉलिसी में एक से ज्यादा गाड़ी रखने वाले आदमी को अलग अलग गाड़ी के लिए अलग अलग पॉलिसी लेने की जरूरत नहीं होती है। इसका प्रीमियम एक कस्टमरी पॉलिसी की तुलना में थोड़ा ज्यादा होगा, हालांकि ये कई पॉलिसियों को खरीदने की तुलना में बहुत सस्ता होगा। I R D A I ने जनरल इंश्योरेंस कंपनियों को तीन नए एड ऑन जोड़ने की अनुमति दे दी है: pay as you drive, pay how you drive और फ्लोटर पॉलिसी। फ्लोटर पॉलिसी एक से ज्यादा टू व्हीलर और कार के एक ही मालिक के लिए होगी। पॉलिसी बाजार डॉट कॉम के motor insurance renewal head Ashwini Dubey ने एक मीडिया वेबसाइट को बताया कि नए नियमों में से उन लोगों को ज्यादा फायदा होगा जो नियमित रूप से गाड़ी नहीं चलाते हैं या जिनके पास एक से ज्यादा कार हैं। उदाहरण के लिए, अगर ए नाम का आदमी अपनी कार हर महीने दो सौ से तीन सौ किलोमीटर चलाता है और आदमी बी अपनी कार बारह सौ से पंद्रह किलो सौ किलोमीटर हर महीने चलाता है, तो उन्हें pay as you drive model के मुताबिक समान प्रीमियम का भुगतान नहीं करना होगा। इसके अलावा अधिक सुरक्षित गाड़ी चलाने और कम हादसा करने वाले लोगों को भी प्रीमियम अब कम भरना होगा। यानी अगर आप कम गाड़ी चला रहे हैं तो कम प्रीमियम भरेंगे, ज्यादा चल रही है तो उस हिसाब से कंपनी आपसे चार्ज लेगी। लिबर्टी जनरल इंश्योरेंस के प्रेसिडेंट उदयन जोशी ने कहा, यह नियामक की ओर से उठाया एक स्वागत योग्य कदम है, खासकर ऐसे समय में जब महामारी ने हमारे काम करने और यात्रा करने के ढंग को बदल दिया है। यह एड ऑन कवर निश्चित रूप से उन ग्राहकों को अट्रैक्ट करेगा जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वर्क फ्रॉम होम के कारण कार चलाने के किलोमीटर अब कम हो गए हैं। वहीं अगर आप साल भर से कोई क्लेम नहीं लेते हैं तो बीमा कंपनी नो क्लेम बोनस यानी एन सी बी देती है, जिसकी शुरुआत बीस फीसदी से होती है। लगातार पांच सालों तक अगर आप क्लेम नहीं करते हैं तो अधिकतम पचास फीसदी तक एन सी बी यानी नो बोनस क्लेम मिल सकता है। एन सी बी छूट आपके प्रीमियम को काफी कम कर देती है। यह सुनिश्चित करता है कि आप दावा मुक्त सालों के दौरान एन सी बी का विकल्प चुनते हैं। अगर कार में थोड़ा बहुत खर्च आया भी है तो उसका दावा करने से बचें, क्योंकि यह आपकी नो क्लेम की लीग को तोड़ देगा और आप अगले साल में एन सी बी के पात्र नहीं होंगे। आपको बता दें कि लगभग सभी बीमा पॉलिसियों में से एक जरूरी कटौती होती है। यह क्लेम की वह अमाउंट होती है जो बीमा धारक को वहन करती होती है। मान लीजिए कि आपकी पॉलिसी में कटौती एक हजार रुपए की है और आपकी क्लेम राशि दस हजार रुपए की है। इसका मतलब है कि बीमा कंपनी आपको नौ हजार रुपए का भुगतान करेगी और एक हजार का खर्च आप खुद उठाएंगे।
ये जरूरी कटौती बीमा कंपनी ही तय करती है, प्रीमियम पर इसका कोई असर नहीं होता है। लेकिन अगर आप ज्यादा कटौती और लॉस के दौरान अधिक राशि वहन करने के लिए तैयार हैं तो यह प्रीमियम की लागत कम करने में हेल्पफुल हो सकता है। वैसे आपकी कार बीमा में दो एलिमेंट होते हैं, थर्ड पार्टी कवर और खुद की क्षति कवर मिलकर साथ में एक व्यापक कवर बनाते हैं। सड़क पर गाड़ी चलाने के लिए अभी एक थर्ड पार्टी कवर होना जरूरी होता है, क्योंकि खुद की क्षति आपके ऊपर डिपेंड करती है। अगर आपकी कार दस साल से ज्यादा पुरानी है तो आप इस कंपोनेंट को छोड़ सकते हैं और केवल थर्ड पार्टी कवर लेकर प्रीमियम बचा सकते हैं। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि गाड़ी को चोरी से बचाने के लिए एंटी थेफ्ट डिवाइस का अपना एक अलग महत्व है। इसे लगाने से दो प्रमुख फायदे हैं। यह आपकी कार की सुरक्षा को बढ़ाने में मदद करता है। दूसरा यह है कि अगर आपने एंटी थेफ्ट डिवाइस कार में फिट किया है तो बीमाकर्ता प्रीमियम पर छूट का दावा कर सकते हैं। यह ध्यान रखना जरूरी है कि आप छूट के लिए तभी पात्र होंगे जब डिवाइस को Automotive Research Association of India यानी ए आर आई द्वारा अप्रूव किया गया होगा। तो फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। आपके इस रिपोर्ट पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी की ऐसी खबरों के लिए Sunnice News को देखते रहिए। शुक्रिया।